हे गाई नमस्तार आप लोगों का टाप्टन क्लासेज के प्यारे से यूटूब फैनली पर स्वागत है आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले कच्छा बारह की भौतिक विज्ञान की लास्ट अत्याय की और आज के द्याय का नाम जो है वह है बैदुत चुमकी तरंग अर्थाद हम लोग बैदुत चुमकी तरंग का जो फर्ष्ट लेक्चर है वो हम लोग आप लोगों ने देख लिया होगा यदि नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाके आप तुरन देखिए प्यारे बच्चों क्यों कि वहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्डन की चर्चा की गई अर्थाद बिस्तापंधारा के बारे मौह बताया गया है तो आज हम चर्चा करेंगे आप देखी लिए होंगे कि आज हम किस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं मैक्सुल के समीकर्णों की चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों और एक जाम में कई बार क्यूस्ट पू जरूर सेर कीज़ेगा पैसे वीडियो पसंद आता दो लाइक करके दोस्तों के साथ जरूर कीज़ेगा तरी लेक्टे कर लेते हैं सबसे पहली बात हम आपको बता देना चाहते हैं कि जो मैक्षुल वाई साथ थे न वह एक्चुल में अपना समी करण दिये ही नहीं थे जितन आपको कौन मिला फैराडे से बिद्दु तुहाग बलप्राप्ट किये थे ना फिर तीसरे में उसके बाद आपको एंपियर मिल गए तो इन तमाम लोगों का मिला कि यह अपना समी करण दिये थे उन्हीं के समी करणों को लेकर यह अपना नाम दे दिये कि भाई हम आप से अन अधराजआत लेकिया मापके समी करन को संसोधित करके हुआ आपको दे रहे हैं अब जो मैक्सवाप समी करण होता है सर्मैक्ष्पिसए कर लका से किस κιगत है तो वह वे समी करण या ऐसे समी करण जो व्युद्दुत था चुंबकतने पताज़के बदुतत समीकतने गु वो क्या कहलाते हैं, प्यारे बच्चों, वो क्या कहलाते हैं, मैक्सवेल के समीकरण कहलाते हैं, जो निमलिखित रूप से हैं, मतलब हम कह सकते हैं, जो कि चार प्रकार के होते हैं, आज हम उन चारों समीकरण की व्याख्या करेंगे, और चारों समीकरण को समझेंगे, ठिक, म मैकस्विल। इन्यम प्रftम समीकर millise61 प्र। मैकस्विल। मैंकश का प्यारी बच्च जो प्रस्थम समीकरन है वह गोश के नियम पर आधालत है He पहला इनका समीकरन गो तेन्यम है अब गौश का नियम आपने द्याय नंबर पृफ्ष्ट के ले लिए अभिस्ट के अंदर कोई आवेस रख दिए अभी इस आवेस से विद्धुत बल रेखाए निकलेंगी बाहर की तरफ बढल रिखाए निकलेंगी तो विद्धुत बल रिखाओं की संख्याई ये माल लेते हैं यह को एक बिखाया हुआ है तो इस प्रिष्ट से उखागे जो वा धुद्ध बल रेखाया होंगी वा बैदुद्ध फ्लक्स का लाती है है तो सारा हम लोगों उस प्रिष्ट से घिरे कुल आवेश का वन बटे एपसालेन गुना होता है यही चीज गौस ने भी बताया था और यही मैक्सवल का प्रतम समीकरन तो मैक्सवल का प्रतम समीकरन क्या है पहरे बच्चो किसी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाला बैदुत फ्लक्स बैदुत फ्लक्स उस प्रिष्ट से घिरे हुए कुल आवीश क्यूंका वन बटे एपसालेन गुना होता है वन बटे एपसालेन गुना होता है क्या इतनी बाते आपको समझवारी प्यारी बच्चों क्या इतनी बाते आपने पहले क्लास में पढ़ भी लिया है क्यूंका वन बटे एपसालेन गुना होता है अर्थात अगर इसको हम गड़ती रूप में लिखना चाहे ने बाते बैड़त फ्लक्सकों फा इसे बट करते है, किसे बट करते हैं फा इसे बट करते है एकल टू होगा कुल आवेस कितना है क्यूं का एपसालेन गुना होता है इसको हम दूसरे सब्दों में भी लिख सकते हैं 5E को हम लिखते हैं E into DA E into DA और ये बंद प्रिष्ट का समाकरन ये बंद प्रिष्ट का समाकरन मतलग किसी भी बंद प्रिष्ट से होका गुजरने वाली बेंदुद बन रिखाओं की कुल संख्या Equal to Equal to क्या हो जाएगा Q बटे क्या हो जाएगा प्रिष्ट का प्रिष्ट समी करन जो की आपके जो की आपके गौस्के नियम से पूर्ण रूप से यह इस त इसके लिए होता है तो यह point आप note कर लिजेगा क्या कि यह समीकरन इस्थिर आवेश के लिए भी लागू होता है गतिमाल तो इस्थिर वह गतिमाल आवेश के लिए होता है दोनों आवेश के लिए होता है अब हम चर्चा करेंगे प्यारे बच्चो मैक्सवेल का दूसरा समीकरन किसका चर्चा करेंगे मैक्सवेल का दूसरा समीकरन तो चलिए अब दूसरी टॉपिक हम मनाते हैं मैं प्यारे बच्चो यह बिद्दुद फ्लक्स के लिए हो गया यह किसके लिए हो गया बिद्दुद फ्लक्स अर्थात बिद्दुद बल रिखाओं के लिए गौस का प्रवे हो गया अब अगर हम मालें कि उस बंद प्रिष्ट के अंदर उस बंद प्रिष्ट के अंदर आवेश न रखकर एक चुम्बक रख दिया जाए तो क्या गौस का नियम हमने इसा पढ़ा था जी बिल्कुल प्यार बच्चो अपने चौत्य अध्याय में पढ़ा है गौस का नियम अप समय करण है अब आएए हम उसके बारे में चर्चा करते हैं जैसे हमने कहा कि यह कोई बंद प्रिष्ट है और इस बंद प्रिष्ट के अंदर इस बार आवेश भाईया नहीं है कौन है आवेश नहीं है कोई चुम्बक है जिसमें दोठो धुरू होता अन और एस अर्था जानते हैं कि किसी बंद प्रिष्ट से किसी भी बंद प्रिष्ट यह बंद प्रिष्ट दिखाई पड़ाना किसी भी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाली होकर गुजरने वाली जो चुम्बकी फ्लक्स होता विया होकर गुजरने वाली जो चुम्बकी फ्लक्स होता बाहर की तरफ निकल रही हैं तो हम एक बात आपको बताते हैं अब देखेए अगर जितनी इस प्रिष्ट से जितनी चुमकी बल रेखाएं बाहर की तरफ निकल रही है उतनी चुमकी बल रेखाएं इसमें अंदर की तरफ क्या कर जा रही है प्रवेस कर जा रही है अर्था निकलने वाले चुमकी बल रेखाओं की संख्या बराबर प्रवेस करने वाले चुमकी बल रेखाओं की संख्य इसलिए उस बंद प्रिष्ट से होका गुजरने वाला जो चुम्बकी फ्लक्स है वो क्या हो जारा सुन्ने हो जारा क्योंकि जितनी चुम्बकी बर्लेखाएं बाहर निकल रहे हैं उतनी चुम्बकी बर्लेखाएं अंदर की तरह प्रेस कर जारे हैं या इसलिए उस बंद प् और यही Maxwell का दूसरा समीकरण था क्या इस बात को लिख लिए जाए प्यारे बच्चो क्या आपको ये बात समुझ में आ रही है चलिए इसको लिख लेते हैं तो प्यारे बच्चो यह हमने यहाँ पर Maxwell के दिती समीकरण को लिख दिया कि किसी भी बंद प्रिष्ट से होका गुजरने वाली जो चुमकी फ्लक्स होती है फाई भी वो सुननी के वरावर होता है यही Maxwell का दूसरा समीकरण है अब इसको हम लिख सकते हैं फाई बी इक्वल टू जिरो अब जिस प्रकार फाई एक्वल टू ए इंटू डिये था प्यारे बच्चो उस प्रकार फाई बी इक्वल टू क्या हो जाएगा बी इंटू डिये अर्थात बी इंटू डिये और बंद प्रिष्ट का समाकलन equal to zero प्यारे बच्चो ये Maxwell का प्रथम समीकरन था और ये Maxwell का क्या है दूसरा वाला समीकरन है अर्थात किसी भी बंद प्रिष्ट से होकर गुजरने वाली जो चुम्ब की फ्लक्स होती है चुम्ब की बल रिखाएं होती है वो सदे सुन्ने होती है क्यों प्यारे बच्चो क्यो इतनी अंदर प्रिवेस्ट करते हैं इतनी बाद की तरह निकल जाती है इसलिको वहां पारिवर्ट नहीं होता हो चुम्ब की फ्लक्स क्या होता है तो यह मैक्सविल का क्या है प्यारे बच्चों यह मैक्सविल का दूसरा वाला समीकरन है अब हम चर्चा करेंगे तीसरे बंदपत से अगर होको गुजरने वाली जो चुम्बकी फ्लक्स होता है उसमें परिवर्तन किया जाए उसमें अगर परिवर्तन किया जाए तो परिपन में एक बिद्धुत्वाग बलुत्पन हो जाता है तो वहीं समसुरुवात कर रहे हैं अगर हम चुम्बकी फ्लक्स की बात करें तो किसी परिष्ट से किसी परिष्ट से निर्गत कुल बैद्धुत्फलक्स क्या हो जाएगा निर्गत बिद्धुत्फलक्स तो अगर हम निर्गत बिद्धुत्फलक्स की बात करें तो उसका व्यंजब क्या होगा तो उसका फाई बी क्या हो जाएगा फाई बी एक्वल टू क्या हो जाएगा बी इ बंद प्रिष्ट की आप बात कर रहे हैं उस बंद प्रिष्ट का समा किलन B इंटू डिए उसका क्या होगा वैदूत्फ्लक्स होगा क्योंकि वैदूत्फ्लक्स का जानते हैं प्रिष्ट का समाकलन कर देते हैं, तो किसी भी बंद प्रिष्ट से निर्गर्ट जो प्रिक्स होगा, वह समाकलन उस बंद प्रिष्ट का अब यह फाइबी की बैलू यहां पर उठा के रख दीजी आप प्यार बच्छो तो रखी क्या हो जाएगा तो अब क्या हो जाएगा अब प्रेरीत विद्धुत्वाग बल क्या होगा प्रेरीत विद्धुत्वाग बल प्रेरीत विद्धुत्वाग का बल कुल प्रेरीत की बात कर लिए जाए पहले बच्चों कुल प्रेरीत विद्धुत्वाग बल E equal to अब 5B के अस्तान पर हम यहां रखे देंगे 5B के अस्तान पर हम यहां पर रखेंगे प्यारे बच्चो तो D upon DT को भी तक बाहर रखते हैं और integration आप B into क्या कर दिये अगर हम minus D upon DT का अंदर गुणा कर दें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए तो क्या हो जाएगा NT के रखेंशन आप बंदप्रिष्ट D DT B into क्या हो जाएगा क्या इतनी बात आपको समझवाई प्यारे बच्चो क्या इतनी बात आपको समझवाई हम बना लेते हैं समीकर नमबर 2 बना चुके हैं यह तीन बना लेते हैं अब यदी यदी प्लेटों के वीच या यदी परिपथ में यदी परिपथ की बात हो रही न तो यदी परिपथ में परिपत में लगा विद्धुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् जाएगा DL, E into क्या हो जाएगा प्यारे बच्छो, DL हो जाएगा, क्या इतनी बात समझा रहा है, जब परिपत में विद्धुच्चेतर E की उपस्ति हो, तो उस समय जो विद्धुतुहागवल होगा, वो E into DL हो जाएगा, अगर हम किसी बंदप्रिष्ट की बात कर रहे है तो उस बंदप्रिष्ट का क्या कर देते हैं, रेखिए समाकरण, किसी भी बंदप्रिष्ट से, अगर उत्पन जो विद्धुच्चेतर उस समय अगर E रहेगा, तो उस समय विद्धुतुहागवल E equal to हो जाएगा, बंदप्रिष्ट का समाकरण E into DL, अभी बना लेते हैं यह समीकरण नमबर चार, अगर समीकरण 3 और 4 को देख पा रहे हैं, एक पक्ष बराबर है, तो यह वाला पक्ष भी बराबर होगा, तो समीकरण 3 और 4 से, क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, इंटीग्रेशन आप E into DL equal to minus integration of D upon DT, B into क्या हो जाएगा, प्यारे बच्चो वाला समीकरण, यह है मैक्सविल का तीसरा समीकरण, कुछ भी नहीं है, प्यारे बच्चों, कितना सरल है, देखे, विद्धुतोहागबल से स्टार्ड किये, 5B की बैल उठा कि वहाँ पर रगदी, तो आपको यह चीज मिल गया, अब हम क्या करें, कि यदि परिप्रत में म मैक्सविल का तिर्ती समीकरण, वह आपको क्या बता रहा है, वह आपको क्या गजग की चीज़े बता रही भी, यह देखे, डी अपान डीटी B into-DA, बी INto-DA क्या है, चुमबकी चेतर में ले रहे हैं, तो चुमबकी चेतर में परिवःतन की कारण, अगर चुमबकी चेतर म हो जाएगा तो Maxwell का तीसरा समीकरण यह बताता है तो यह चीज यहाँ पर लिख लिजएगा पैरवेच्चो यह हम यहाँ लिख दे रहे हैं वो जो point है यह Maxwell का तीसरा जो समीकरण है यह समीकरण यह बताता है यह समीकरण यह बताता है यह बताता है कि परिवर्तन सील क्या परिवर्तन सील चुम्बकी अचेत्र बिद्दुच्च्च्च्च का निर्माड करती है का निर्माड करती है का निर्माड करती है ये है प्यारे बच्चो मैक्स्विल का तिरती समी करन इसको हम अलग कर देने भाई इसको हमने ये पॉइंट लिए ठीक ये है मैक्स्विल का तिरती समी करन ये प्रथम ये देती है ठीक अब एक समी करन और बचार प्यारे बच्चो म मैक्सविल का चौथा समीकरण उसकी आपकी एक्जाम में पूछेगा कि मैक्सविल की समीकरण से आप क्या समझते हैं तो आपको इन चारों समीकरण को लिखना पड़ेगा पहला दूसरा तीसरा सब कुछ आपने पहले दुसरा तीसरा चप्टर बढ़ा मतलब मिला जो रहा है आपने जितना उधर बैग्यान को के नियम पड़े थे उन सभी नियम को मैक्सुल ने एक कर दिया था बस तो प्यार बच्चो अब हम बात करते हैं मैक्सुल के चतुर्थ समीकरण का चौथे समीकरण का अब चौथा समीकरण हम इधर चर्चा कर लें प्रतम दिती और तृती उधर चर्चा कर लिए प्यार बच्चो तो आपको मैक्सुल का चौथा समीकरण वह क्या है ध्यान से समझेगा आपने इससे पहले वाले क्लास में पढ़ाता विस्तापन धारा यादारा कुछ वही जो बेंजक आपने वहां प्रात्त किया था वही तो मैक्सुल का चौथा वाला समीकरण में बहुत काम देगा पहले बच्चो अब मैक्सुल ने चौथे वाले में क्या बताया जानते हैं कि यदि परिपत में यदि किसी परिपत में ऐसा कोई घटक उपलब्ध हो ऐसा कोई स्टिन के शुपकी चैर का समाखलेन होता है उस इस्थी में जो चुम्बकी चित्र की स्य है吧 वो शुक जो योग के मिऊनाठ गुना होता है कि यह चीज हम यहां पर लिख रहे हैं कि यदि यदि परिपत में एक ऐसा पदार्थ या एक ऐसा अवयो उपस्तित हो एक ऐसा अवयो उपस्तित हो जिसके कारण धारा में क्या हो प्यर्वत्चुप परिवर्तन हो धारा में परिवर्तन हो तब वहाँ विस्थापन धारा उत्पन हो जाता है वहाँ विस्थापन धारा उत्पन हो जाता है तब जो चुम्बकी चेत्र होगा B into DL तब जो प्यारे बच्चो B into DL होगा वो किसके बराबर होगा म्यूनाट म्यूनाट और IC मतलब प्यारे बच्चो जो धारा बहती है वो जो इलक्तानों के कारण उत्पन होती हो और जो धारा परिवर्तन के कारण उत्पन होती हो उन डोनों के योग के म्यूनाट गुना होगा तो प्यारे बच्चो यह हो गए म्यू नाट ये हो गई IC इनका अगुरा यहां कर दें तो म्यू नाट ID हो जाएगा हम ID की वेलू यहां जानते हैं प्यारे बच्चो हमने इससे पहले वाले लेक्चर में इसकी वेलू निकाला है क्या आजाएगा बताई म्यू नाट इसका हम लोगों नहीं पढ़ा एपसाले नाट इंटीग्रेशन आप D फाई E अपान डी टी यही तो हम लोगों नहीं पढ़ा प्यार वेच्चो इंटीग्रेशन B इंटू DL B इंटू क्या हो जाएगा DL यानि मिलाजुला के मैक्स्वेल का चोथा समीकरन क्या बताता है सोचिए जरासा मैक्स्वेल का तिर मैक्स्वेल का जो चोथा वाला समीकरन है वो बता रहा है कि विद्दू छित में अगर आप परीवर्तन करोगे डीप आई अपान डीपी विद्धु छेतर में परिवर्तन के कारण चुम्बकी छेतर उत्पन हो जाएगा मैक्स्विल का चौथा समी करण तो मैक्स्विल का चौथा समी करण वो क्या बताता है प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका जो मैक्स्विल का प्रथम दिती और तिती और चौतर चारों जो समी करण थे वो आपके स्क्रीन पे फुल रूप से दिखाई पड़न होगी प्यार बच्चों आई होप कि आपको आज़की वीडियो जरूर पसंद आई होगी प्यार बच्चों यदि कहीं कोई डाउट रह गया होगा तो कमेंट सेशन में प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़िएगा कि सर्मुझे ये चीज नहीं क्लिए होगी प्यार बच्चों और उम्मेद है कि आपको कहीं भी किसी प्रेकार का डाउट नहीं रह गया होगा मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैभारत थैंक यू आल देश्टुडेंट् और नेक्स्ट वीडियो की लास्ट क्लास होगी उसके बाद ये फर्स्ट फिजिक्स और इस चैप्टर का समाप्ती हो जाएगा प्याद वाचो तब तक के लिए जय हिंद जय भारत